Sonbhadra से खबर है, सोनपुर के Sonbhadra के रायपुर थाना इलाके के सोहदवल गांव में चार किशोर एक साथ जा रहे थे, तभी एक अनियंत्रित ट्रैक्टर की टक्कर से एक बच्चे की मौत हो गई और एक बच्चे के अस्पताल के रास्ते में मौत हो गई और बाकी दो को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है, जहां पर उनकी हालत हालत नाजुक बताई जा रही है। इसके बाद आक्रोशित ग्रामीणों ने ट्रैक्टर को आग के हवाले कर दिया और जाम लगा दिया। पुलिस के समझाने पर भी ग्रामीणों ने जाम नहीं खोला।
बात मथुरा की, पैसों की लेन देन को लेकर मारपीट का मामला सामने आया है। दबंगों ने गर्भवती महिला से मारपीट की है। लाठी डंडों से मारपीट का ये वीडियो वायरल है। वीडियो दो दिन पुराना बताया जा रहा है। कमेटी के पैसों की गारंटी को लेकर ये कहा सुनी हुई। पूरा मामला मथुरा के थाना हाईवे क्षेत्र का बताया जा रहा है। कमेटी के पैसे को लेकर यह विवाद इतना बढ़ता चला गया कि उसके बाद मारपीट की ये तस्वीरें, ये वीडियो वायरल।
इस रैकेट की फंडिंग पाकिस्तान से होने के आरोप और भी संगीन है। खुलासे के मुताबिक महीने से संगठित तौर पर मूक बधिर बच्चों को यह रैकेट निशाना बना रहा था। नोएडा के एक ही स्कूल में कई बच्चों का धर्मांतरण करवा दिया गया। तो कानपुर तक जैसे मामले सामने आए हैं, उसने सभी के होश उड़ा दिए।
सफेद टोपी, सफेद मास्क, सफेद कुर्ता पाजामा, लेकिन नीयत बिल्कुल काली। इन दोनों को यूपी ए टी एस ने जिस आरोप में गिरफ्तार किया उसकी वजह सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। ये दोनों एक ऐसी साजिश का हिस्सा हैं जो धर्म परिवर्तन की आड़ में आतंक फैलाने के लिए रची जा रही थी। पुलिस ने खुलासा किया कि इस साजिश के तहत अब तक करीब एक हजार लोगों का धर्म परिवर्तन किया जा चुका है और इससे भी ज्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि जहांगीर कासमी के साथ जिस उमर गौतम की गिरफ्तारी हुई वो खुद भी धर्म परिवर्तन कर चुका है। ये दोनों बाटला हाउस जामिया नगर दिल्ली के रहने वाले हैं, जिन्हें यूपी ए टी एस ने लंबी पूछताछ के बाद गिरफ्तार किया है।
इन्होंने खुद ही अपना धर्म परिवर्तन कर रखा है। पूछताछ में ये बात सामने आई कि लगभग एक हज़ार लोगों की सूची अभी उपलब्ध है, जिसका धर्मांतरण इन लोगों ने किसी न किसी तरह के प्रलोभन देके या भय के कारण कराया है।
A D G law and order Prashant Kumar के एक एक शब्द सनसनी पैदा करते हैं। यू पी पुलिस के मुताबिक इस साजिश के तार पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी I S I और कुछ और विदेशी संगठनों से जुड़े हैं, जिनकी तरफ से ऐसी धर्मांतरण की फंडिंग की बात सामने आई है।
I S I और विदेशी संस्थानों के निर्देश पर तथा उनके फंडिंग पर लोगों का धर्म परिवर्तन कर और धर्म परिवर्तित लोगों के में उनके मूल धर्म के प्रति विद्वेष और नफरत का भाव पैदा कर उन्हें रेडिकलाइज करने करके देश के विभिन्न धार्मिक वर्गों के में आपसी वैमनस्य फैलाकर देश के सौहार्द को बिगाड़ने का कार्य किया जा रहा है।